नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the agriculture Guruji में। आज हम आपके लिए इस वीडियो में Current Data लेकर आए हैं जो कि आपके AFO Mains के लिए बहुत ही आवश्यक है और बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो सकता है, एवं जो आपने अभी पुराना पढ़ रखा है उसका भी क्विक रिवीजन इसमें हो जाएगा। तो ये आधे घंटे की वीडियो होने वाली है, तो आधे घंटे में आपका जो है रिवीजन बहुत अच्छा हो जाएगा और जो भी डेटा में कंफ्यूजन है तो वो भी आपको यहाँ पर क्लियर हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं कि फसल, फसल का फुल फॉर्म क्या है। फुल फॉर्म है इसका forecasting agricultural output using space, agrometeorology and land based observation. अब इसके फुल फॉर्म के साथ साथ हमें ये भी ध्यान रखना है कि इसमें तीन एजेंसीज साथ में काम करती हैं जो कि हैं S A C, I E G and I M D. S A C का फुल फॉर्म यदि हम बात करें तो स्पेस एप्लीकेशन सेंटर जो कि अहमदाबाद में है, I E G institute of economic growth जो कि न्यू दिल्ली में है, and I M D Indian meteorological department जो कि हमारा न्यू दिल्ली में है। पहले इसका जो हेडक्वार्टर था वो पुणे था। इसकी स्थापना 1875 में हुई थी। और एक और हम बात करते हैं यहाँ पर सेंटर की जो है Mahalanobis national crop forecast centre, इसकी स्थापना हुई है दोस्तों 23 अप्रैल 2012 को। अब हम बात करते हैं पॉपुलेशन ग्रोथ की। तो अभी न्यू जो है हमारी सेंसस होने वाली है पॉपुलेशन के लिए, तो पुरानी सेंसस का जो दशक था ये हमारा जाने वाला है, तो हो सकता है कहीं भी इसका क्वेश्चन आ जाए। तो नागालैंड एक ऐसा स्टेट था जहां की पॉपुलेशन ग्रोथ थी वो डिक्लाइन हुई थी और सबसे ज्यादा इंक्रीज जो हुई थी वो दादरा और नगर हवेली में हुई थी, दमन एंड दीव में हुई थी। परसेंटेज वाइज यहाँ पर बात चल रही है, संख्या की यहाँ पर कोई भी बात नहीं की गई है, परसेंटेज वाइज यहाँ पर बता रहे हैं हम आपको। अब आगे जो आता है वो है आपका बीपीएल पॉपुलेशन परसेंटेज वाइज। तो बीपीएल पॉपुलेशन जो बिलो पॉवर्टी लाइन की फैमिलीज होती हैं उनकी सबसे ज्यादा परसेंटेज कहां पर है, छत्तीसगढ़ में है और सबसे कम गोवा में है। और यदि हम रूरल की बात करें, ग्रामीण जनसंख्या के परसेंट की बात यदि की जाए तो झारखंड में सबसे ज्यादा है और गोवा में सबसे कम है। यदि ऑल इंडिया की हम बात करें तो ऑल इंडिया में जो बीपीएल फैमिलीज हैं वो है 21.9%। वीट की हम प्रोडक्शन की यदि बात करें तो सबसे ज्यादा प्रोडक्शन यूपी में, then Punjab and third MP. यहाँ पर मैं आपको क्रॉप वाइज भी बताऊंगा डिटेल में कि किस क्रॉप का प्रोडक्शन किस स्टेट में ज्यादा है और किस क्रॉप का एरिया किस स्टेट में ज्यादा है और प्रोडक्टिविटी भी किस स्टेट में ज्यादा है, ये हम एक एक क्रॉप वाइज भी पढ़ेंगे। पहले यहाँ पर थोड़ा सा मैंने हल्का हल्का दिया हुआ है। अब मेज की यदि हम बात करें तो कर्नाटक में सबसे ज्यादा प्रोडक्शन है, then Maharashtra and MP. Total pulses में मध्य प्रदेश पहले स्थान पर है। आपको देखिए पहला स्थान और दूसरा स्थान आपको अच्छे से याद रखना है, क्योंकि आईबीपीएस का जो तरीका है वह पूछने का यह है कि पहले स्थान वाले स्टेट को नहीं देता है, वो सेकंड वाले से ही स्टार्ट करता है, तब वहां पर आपको ऑप्शन को चूज करने में एंड ऑप्शन एलिमिनेट करने में थोड़ी परेशानी हो सकती है।
टोटल फूड ग्रेन की यदि बात की जाए तो यूपी पहले स्थान पर है, एमपी दूसरे पे एंड पंजाब तीसरे पे है। सोयाबीन की यदि हम बात करें तो मध्य प्रदेश पहले स्थान पर है, Maharashtra and then Rajasthan. Total oil seed में मध्य प्रदेश प्रथम स्थान पर है, राजस्थान दूसरे पे एंड गुजरात तीसरे पर स्थान पर। प्रोडक्टिविटी की यदि हम बात की जाए तो कुछ क्रॉप्स ऐसी होती हैं जिनको कि हम खरीफ सीजन एंड रबी सीजन दोनों में ही उगाते हैं, तो किस सीजन की प्रोडक्टिविटी ज़्यादा होती है एक पर्टिकुलर क्रॉप में, वो भी यहाँ पर हम आपको बताएंगे कि जैसे राइस की यदि हम बात करें तो खरीफ सीजन की राइस की जो क्रॉप होती है वह रबी सीजन की राइस क्रॉप से उसकी प्रोडक्टिविटी कम होती है, अर्थात राइस की जो रबी सीजन की क्रॉप होती है उसमें ज़्यादा होती है। ऐसे ही हम बात करते हैं ज्वार की, तो ज्वार की खरीफ सीजन की ज्वार की जो प्रोडक्टिविटी होती है वो ज़्यादा है, जबकि रबी सीजन की कम है। मेज की खरीफ सीजन की प्रोडक्टिविटी कम है एंड रबी सीजन की प्रोडक्टिविटी अधिक है। टोटल न्यूट्री सीरियल्स की भी खरीफ सीजन की कम है और रबी सीजन की अधिक प्रोडक्टिविटी है। यहाँ पर एक बात और हम आपको यहाँ पर क्लियर कर दें कि सिर्फ ज्वार ही एक ऐसी क्रॉप है जिसकी की खरीफ क्रॉप की प्रोडक्टिविटी ज़्यादा है रबी सीजन से, बाकी ऑलमोस्ट ज़्यादा से ज़्यादा क्रॉप की रबी सीजन की ही प्रोडक्टिविटी ज़्यादा है। टोटल पल्सेस में भी खरीफ सीजन में जितनी भी पल्सेस हम उगाते हैं उनकी प्रोडक्टिविटी कम है रबी सीजन की अपेक्षा। एंड टोटल फूड ग्रेन की यदि हम बात करें तो वहां पर भी स्थिति यही बनती है। रेपसीड एंड मस्टर्ड इन सभी की मैंने इंडिविजुअल भी आपको प्रोडक्टिविटी दे रखी है और इस रिपोर्ट के बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा। यह report agriculture at a glance 2018-19 में, जिसमें कि पूरा डेटा 2017-18 का जो एग्जैक्ट डेटा है, एस्टिमेटेड डेटा नहीं है, वही यहाँ पर प्रोवाइड कराया गया है, जो कि हमारी मिनिस्ट्री ऑफ agriculture की वेबसाइट से हमने डाउनलोड करके यह रिपोर्ट बनाई है। आगे हम बात करते हैं इन सभी की आप प्रोडक्टिविटी देख सकते हैं और ऑलमोस्ट प्रोडक्टिविटी जो ऑल क्रॉप्स में यदि आपसे प्रोडक्टिविटी ज़्यादा पूछा जाए तो सर्वाधिक प्रोडक्टिविटी होती है आपकी शुगर कैन की, और सीरियल्स में यदि पूछा जाए तो सीरियल्स में है हमारी व्हीट की। आगे हम चलते हैं, आगे एरिया अंडर इरिगेशन की यदि हम बात करें तो जो 14-15 के हिसाब से उस रिपोर्ट में एरिया दिया गया है इरिगेशन का, तो 53.05% एरिया इरिगेटेड है और सबसे ज़्यादा जो एरिया इरिगेटेड है वो पंजाब में है, 99% हाईएस्ट एरिया यदि इरिगेटेड कहीं पर है तो कितना है, 99% पंजाब में। अब हम बात करते हैं एरिया एंड प्रोडक्शन की, तो सबसे पहले हम देखेंगे <clears throat> यहाँ पर राइस। तो राइस का जो एरिया की यदि मैं बात करूं इरिगेशन का, कि राइस का एरिया कहां पर सबसे ज़्यादा इरिगेटेड है, तो वो है आपका हरियाणा, देन पंजाब एंड फिर आपका तेलंगाना। उसके बाद में एरिया सबसे ज़्यादा राइस का है वेस्ट बंगाल, यूपी, छत्तीसगढ़। प्रोडक्शन की यदि हम बात करें तो वेस्ट बंगाल, पंजाब एंड यूपी पहले, दूसरे व तीसरे स्थान पर हैं। अब हम प्रोडक्टिविटी की यदि बात करें तो प्रोडक्टिविटी सबसे ज्यादा राइस की पंजाब में है, उसके बाद तमिलनाडु।
अब हम बात करते हैं वीट। वीट का जो इरिगेशन में परसेंटेज है एरिया में वह है 94.19 ओवरऑल यहाँ पर हमने आपको बताया है। एरिया की यदि हम बात करें तो उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश व पंजाब, एंड प्रोडक्शन की यदि हम बात करें तो उत्तर प्रदेश, पंजाब एंड मध्य प्रदेश। प्रोडक्टिविटी की यदि हम बात करें तो पंजाब की सबसे ज्यादा प्रोडक्टिविटी है और हरियाणा की दूसरे स्थान पर यहाँ पर प्रोडक्टिविटी है। अब हम बात करते हैं इरिगेशन की कि जो जहां पर वीट लगाई जाती है, वीट को उगाया जाता है, वहां पर इरिगेशन में एरिया में सबसे प्रथम स्थान पर कौन है, पहले स्थान पर कौन है। तो ये हम आपको बता देते हैं कि राजस्थान में जो है सबसे ज्यादा वीट का एरिया इरिगेटेड है और उसके बाद हरियाणा है, उसके बाद पंजाब। आगे हम बात करते हैं न्यूट्री सीरियल्स की। तो न्यूट्री सीरियल्स का एरिया सबसे ज्यादा राजस्थान में है और फिर महाराष्ट्र है एंड कर्नाटक। प्रोडक्शन की यदि हम बात करें तो राजस्थान, कर्नाटक एंड महाराष्ट्र में है। यील्ड यहाँ पर बात करें तो आंध्र प्रदेश की सबसे ज्यादा यील्ड है। तो आपको ये नहीं सोचना है कि जिस स्टेट में एरिया ज़्यादा है या किसी स्टेट में प्रोडक्शन ज़्यादा है तो वहाँ की प्रोडक्टिविटी भी अधिक होगी, ये ऐसा अब बिल्कुल डिपेंड नहीं करता। ये सभी डेटा जो है बहुत अलग अलग है और इसके पहले जो भी हमने डेटा पढ़ा हुआ है वो बहुत डिफरेंट था, तो अभी इस डेटा को हम जब पढ़ते हैं तो हमें बहुत ही ज़्यादा अलग लगता है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर ज्वार की। तो ज्वार का एरिया महाराष्ट्र एंड कर्नाटक में पहले और दूसरे स्थान पर, प्रोडक्शन यहाँ पर महाराष्ट्र, कर्नाटक एंड मध्य प्रदेश में क्रमशः एक, दो और तीन स्थान पर है। यील्ड की यदि हम बात करें तो आंध्र प्रदेश की यील्ड यहाँ पर प्रोडक्टिविटी सबसे ज्यादा है एंड उसके बाद में है मध्य प्रदेश की। अब हम बात करते हैं बाजरा की। बाजरा का एरिया राजस्थान में सबसे ज्यादा है, उसके बाद यूपी में है। देन प्रोडक्शन हमारा आता है राजस्थान में सबसे ज्यादा और दूसरे स्थान पर उत्तर प्रदेश में है। लेकिन यील्ड की यदि यहाँ पर बात की जाए तो मध्य प्रदेश की जो प्रोडक्टिविटी है बाजरे की वह सर्वाधिक है। आगे हम बात करते हैं मेज। मेज का एरिया मध्य प्रदेश में सर्वाधिक एवं कर्नाटक में दूसरे स्थान पर है, जबकि प्रोडक्शन कर्नाटक में सर्वाधिक और मध्य प्रदेश या महाराष्ट्र दो दोनों सम्मिलित रूप से दू, दूसरे स्थान पर है, क्योंकि इसका जो प्रोडक्शन का डेटा है वो एग्जैक्ट एकदम सेम दिया हुआ है, इसलिए मैंने यहाँ पर दोनों को सेकंड स्थान पर लिख दिया। प्रोडक्टिविटी की बात की जाए तो तमिलनाडु की प्रोडक्टिविटी सर्वाधिक है एवं दूसरे स्थान पर आंध्र प्रदेश का नंबर आता है। टोटल पल्सेस में एरिया ये तो सभी जानते हैं कि मध्य प्रदेश प्रथम स्थान पर है, then Rajasthan and then Maharashtra. Production की यदि बात की जाए तो प्रोडक्शन में भी मध्य प्रदेश का प्रथम स्थान आता है एंड राजस्थान एंड महाराष्ट्र दोनों इसके बाद आते हैं। यील्ड की बात करें तो मध्य प्रदेश की प्रोडक्टिविटी भी सर्वाधिक है। उसके बाद में देखिए यहाँ पर राजस्थान महाराष्ट्र को छोड़कर झारखंड की प्रोडक्टिविटी सर्वाधिक है एवं आंध्र प्रदेश की सर्वाधिक प्रोडक्टिविटी है तीसरे स्थान पर।
आगे ग्राम, ग्राम की हम बात करते हैं। ग्राम का एरिया मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र एंड राजस्थान में पहले, दूसरे, तीसरे स्थान पर है। प्रोडक्शन भी दोनों में सेम ही है। और प्रोडक्टिविटी की बात की जाए तो ग्राम की प्रोडक्टिविटी तेलंगाना में सर्वाधिक है, जबकि मध्य प्रदेश में दूसरे स्थान पर है। आगे हम बात करते हैं तुअर या अरहर की, जिसे कि पिजनपी बोला जाता है, रेड ग्राम बोला जाता है। इसका एरिया महाराष्ट्र, कर्नाटक एवं मध्य प्रदेश में क्रमशः पहले, दूसरे व तीसरे स्थान पर है, जबकि प्रोडक्शन महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश एवं कर्नाटक में पहले, दूसरे, तीसरे स्थान पर है। प्रोडक्टिविटी की यदि हम बात करें तो केरला की प्रोडक्टिविटी सबसे ज्यादा है तुअर की, उसके बाद बिहार की और उसके बाद पश्चिम बंगाल की। अब हम बात करते हैं मसूर की। तो मसूर का एरिया एमपी में सर्वाधिक, यूपी दूसरे स्थान पर है। प्रोडक्शन में भी दोनों सेम ही है कि एमपी में सबसे ज़्यादा मसूर का प्रोडक्शन होता है और यूपी में दूसरे स्थान पर इसका उत्पादन किया जाता है। प्रोडक्टिविटी की यदि हम बात करें तो मध्य प्रदेश इसमें प्रथम स्थान पर है और राजस्थान दूसरे स्थान पर है। तो प्रथम और द्वितीय तो आपको बहुत अच्छे से याद होना ही चाहिए। अब हम बात करते हैं ऑयल सीड्स की। तो ऑयल सीड्स में नाइन क्रॉप्स को लिया जाता है। तो इसमें एरिया मध्य प्रदेश में सर्वाधिक है, उसके बाद महाराष्ट्र में दूसरे स्थान पर एवं राजस्थान में तीसरे स्थान पर है और प्रोडक्शन मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात में क्रमशः पहले, दूसरे व तीसरे स्थान पर है। यील्ड की यदि हम बात करें तो तमिलनाडु में सर्वाधिक यील्ड नाइन ऑयल सीड सभी को मिलाकर ही इसमें बताया गया है। तमिलनाडु की यील्ड सर्वाधिक है और उसके बाद गुजरात की प्रोडक्टिविटी दूसरे स्थान पर है। ग्राउंडनट की यदि हम बात करें तो ग्राउंडनट का एरिया गुजरात में सर्वाधिक है और प्रोडक्शन भी गुजरात में ही सबसे ज़्यादा होता है। यील्ड लेकिन इसकी तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा है। रैपसीड एंड मस्टर्ड का एरिया राजस्थान, एमपी, यूपी में क्रमशः पहले, दूसरे व तीसरे स्थान पर है एवं प्रोडक्शन राजस्थान, हरियाणा एवं एमपी में पहले, दूसरे व तीसरे स्थान पर है। यील्ड हरियाणा में सबसे ज़्यादा प्रोडक्टिविटी है रैपसीड एंड मस्टर्ड की। सोयाबीन की यदि बात की जाए तो सोयाबीन का एरिया जो है क्षेत्रफल मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र व राजस्थान में पहले, दूसरे, तीसरे स्थान पर है, जबकि उत्पादन मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान में पहले, दूसरे, तीसरे स्थान पर है। दोनों ही एरिया और प्रोडक्शन में सेम स्टेट है। लेकिन यदि यील्ड की बात की जाए तो सोयाबीन की सर्वाधिक प्रोडक्टिविटी तेलंगाना में होती है। ये कुछ ऐसे डेटा हैं कि इनको जब हम पढ़ते हैं तो बहुत ही डिफरेंट हमें लगता है कि तेलंगाना में सोयाबीन की प्रोडक्टिविटी सबसे ज़्यादा हो रही है, कि मतलब हम अंदाज़ा भी नहीं लगा पाते हैं कि किसी स्टेट में ऐसा भी हो सकता है। आगे हम बात करते हैं सनफ्लावर की। सनफ्लावर का एरिया कर्नाटक में सर्वाधिक है, प्रोडक्शन भी कर्नाटक में सर्वाधिक है, लेकिन यील्ड इसकी पंजाब में सबसे ज़्यादा होती है। कॉटन की यदि हम बात करें तो कॉटन के क्षेत्रफल में महाराष्ट्र एवं गुजरात अग्रणी राज्य हैं, जबकि उत्पादन में गुजरात, महाराष्ट्र एवं तेलंगाना पहले, दूसरे एवं तीसरे स्थान के राज्य हैं। यदि प्रोडक्टिविटी की हम बात करें तो कपास की प्रोडक्टिविटी उत्पादकता गुजरात में सर्वाधिक है।
जूट एंड मेस्टा के एरिया में वेस्ट बंगाल एंड बिहार पहले व दूसरे स्थान पर है और उत्पादन में भी वेस्ट बंगाल और बिहार दूसरे पहले एवं दूसरे स्थान पर हैं। प्रोडक्टिविटी की यदि हम बात करें तो जूट एंड मेस्टा की जो प्रोडक्टिविटी है वो बिहार में सर्वाधिक है। शुगर कैन का क्षेत्रफल उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र एवं कर्नाटक में पहले, दूसरे व तीसरे स्थान पर है, जबकि उत्पादन में भी सेम ही है उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र एवं कर्नाटक। लेकिन यदि हम प्रोडक्टिविटी की यहाँ पर बात की जाए तो महाराष्ट्र सर्वप्रथम स्थान पर है, जबकि तमिलनाडु दूसरे स्थान पर है। और इससे पहले अभी तक हमने इसमें पढ़ा था कि जो गन्ने की प्रोडक्टिविटी होती है, उत्पादकता होती है, वो तमिलनाडु में सर्वाधिक होती है, तो इसलिए ये क्वेश्चन थोड़े थोड़े कंफ्यूजिंग बनते जा रहे हैं। टोबैको के यदि क्षेत्रफल की बात की जाए तो गुजरात, कर्नाटक एवं आंध्र प्रदेश क्रमशः पहले, दूसरे व तीसरे स्थान पर काबिज हैं, जबकि उत्पादन में गुजरात, आंध्र प्रदेश व उत्तर प्रदेश पहले, दूसरे व तीसरे स्थान पर बने हुए हैं। उत्पादकता की यदि हम बात करें तो तंबाकू की उत्पादकता उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक, जबकि तेलंगाना में दूसरे स्थान पर है। ऑयल सीड क्रॉप्स की अब हम बात करते हैं तो देखिए ऑयल सीड क्रॉप्स में यहाँ पर दो तरह का डेटा आपको दिया हुआ है, एक तो ऑयल सीड्स का और दूसरा ऑयल्स का। कि हम ऑयल सीड्स में जो ऑयल सीड का, ऑयल सीड्स में किस क्रॉप को सर्वाधिक उत्पादन कर रहे हैं और उस जो हमारी ऑयल सीड क्रॉप है उसके सीड से हम उसके सीड से सबसे ज्यादा किससे ऑयल एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, ये दो डेटा यहाँ पर मिलेंगे। तो ऑयल सीड्स की यदि हम बात करें तो उत्पादन में सोयाबीन सर्वाधिक है, ग्राउंड नट दूसरे पे है, रैपसीड एंड मस्टर्ड तीसरे पे। लेकिन हम यदि ऑयल एक्सट्रैक्ट करने की बात करते हैं, ऑयल का प्रोडक्शन की हम बात करते हैं, तो रैपसीड एंड मस्टर्ड से सबसे ज्यादा तेल निकाला जाता है, सेकंड पर ग्राउंड नट एंड थर्ड पर सोयाबीन एंड फोर्थ पर कैस्टर है। अब हम बात करते हैं क्रूड पाम ऑयल की, तो आंध्र प्रदेश प्रोडक्शन में और एरिया में दोनों में ही आंध्र प्रदेश सर्व पहले स्थान पर है क्रूड पाम ऑयल में। अब बात आती है फ्रूट्स की। फ्रूट्स के बारे में हम आपको बताते हैं। एरिया की यदि हम बात करें तो महाराष्ट्र में सर्वाधिक एरिया है, प्रोडक्शन आंध्र प्रदेश में सबसे ज्यादा होता है। वेजिटेबल्स के क्षेत्रफल की यदि बात की जाए तो उत्तर प्रदेश में सब्जियों का क्षेत्रफल सर्वाधिक है, जबकि उत्पादन वेस्ट बंगाल में सर्वाधिक है। यहाँ पर आपको फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड दे रहे हैं, तो मैं सारे आपको डिटेल में नहीं बता रहा हूँ क्योंकि वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। आगे हम बताते हैं फ्लावर। तो फ्लावर में क्षेत्रफल की यदि बात करें तो केरल में सर्वाधिक क्षेत्रफल है, वहीं उत्पादन में भी केरल ही सर्वाधिक है। कट फ्लावर में राजस्थान सबसे ज्यादा उत्पादन करता है कट फ्लावर का। एरोमेटिक क्रॉप्स की यदि बात की जाए तो एरोमेटिक क्रॉप्स के क्षेत्रफल में मध्य प्रदेश प्रथम स्थान पर है, जबकि उत्पादन में केरला प्रथम स्थान पर है। स्पाइसेस की यदि हम बात करें तो स्पाइसेस के एरिया में मध्य प्रदेश प्रथम व तमिलनाडु दूसरे स्थान पर है, वहीं उत्पादन में वेस्ट बंगाल प्रथम व छत्तीसगढ़ दूसरे स्थान पर है। प्लांटेशन क्रॉप की यदि बात की जाए तो प्लांटेशन क्रॉप का एरिया राजस्थान में सबसे ज्यादा एवं गुजरात में दूसरे स्थान पर आता है, जबकि उत्पादन में राजस्थान प्रथम एवं आंध्र प्रदेश दूसरे स्थान पर आते हैं।
हनी के प्रोडक्शन की यदि बात की जाए तो यूपी में, उत्तर प्रदेश में हनी का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा, दूसरे स्थान पर वेस्ट बंगाल में एंड तीसरे स्थान पर पंजाब में सबसे ज़्यादा हनी का प्रोडक्शन होता है। अब हम बात करते हैं पोटैटो की। पोटैटो का एरिया यूपी में सर्वाधिक है और प्रोडक्शन भी यूपी में ही सर्वाधिक है, लेकिन पोटैटो की जो यील्ड है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो कि आपकी गुजरात में सर्वाधिक है। देन हमारा ओनियन है, ओनियन का एरिया महाराष्ट्र में सर्वाधिक है, प्रोडक्शन भी महाराष्ट्र में ही सर्वाधिक है, बट यील्ड की यदि हम बात करें तो यील्ड में फिर से गुजरात यहाँ पर फर्स्ट नंबर पे है, देन सेकंड एमपी है मध्य प्रदेश। कोकोनट की यदि बात की जाए तो एरिया में कोकोनट में केरला सर्वप्रथम है और प्रोडक्शन जो है केरला ही सर्वप्रथम है, लेकिन यदि इसकी फिर से प्रोडक्टिविटी की हम बात करें तो गुजरात कोकोनट की प्रोडक्टिविटी में भी आगे है। तो ये आपको ध्यान रखना है। देखिए कोकोनट की प्रोडक्टिविटी गुजरात में ज़्यादा है, इसका ध्यान बहुत ही हम अंदाजा कम लगा पाएंगे क्योंकि हमेशा से हम केरल ही पढ़ते आए हैं। आगे कैश्यूनट की यदि बात की जाए तो कैश्यूनट का एरिया उड़ीसा में सर्वाधिक है, जबकि प्रोडक्शन आंध्र प्रदेश में सर्वाधिक है। आगे हम बात करते हैं वर्ल्ड वाइड। अभी तो ये हमने की थी कि इंडिया में कौन सा स्टेट फर्स्ट है एंड कौन सा स्टेट सेकंड है, area and production and productivity हमने तीनों चीजें उसमें देख ली हैं। अब हम बात करेंगे वर्ल्ड वाइड। वर्ल्ड वाइड सबसे पहले हम बात करते हैं पैडी की। तो पैडी में जो एरिया है वो इंडिया में सर्वाधिक है, चाइना दूसरे स्थान पर है, और यदि हम प्रोडक्शन की बात करें तो चाइना प्रथम है और इंडिया सेकंड है। पूरे वर्ल्ड का जो राइस का प्रोडक्शन हमारा इंडिया करता है वो करता है 21.65%। यील्ड की यदि हम बात करें तो चाइना सबसे ज्यादा यील्ड रखता है राइस की, उसके बाद सेकंड पर वियतनाम है एंड थर्ड पर ब्राजील है। देखिए बहुत ही ज्यादा डिफरेंट नेम यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। वीट की यदि हम बात करें तो वीट के एरिया में इंडिया सबसे ज़्यादा, अब सेकंड हम जब पहले हमने पढ़ा हुआ है चाइना सेकंड था, लेकिन अभी देखिए यहाँ पर रशियन फेडरेशन एरिया में सेकंड हो गया एंड थर्ड चाइना हो गया। यदि हम प्रोडक्शन की बात करें तो चाइना फर्स्ट पे था, second India and third Russian Federation. यहाँ पर एरिया में बदलाव आया है, प्रोडक्शन में नहीं। प्रोडक्टिविटी की यदि हम बात करें तो जर्मनी की प्रोडक्टिविटी सर्वाधिक है वीट की। मेज की यदि बात करें तो मेज का एरिया चाइना में सबसे ज्यादा है, यूएसए में दूसरे स्थान पर है। प्रोडक्शन की यदि हम बात करें तो यूएसए में सर्वाधिक उत्पादन होता है, जबकि चाइना दूसरे स्थान पर। और यील्ड की यदि बात की जाए तो यूएसए और कनाडा क्रमशः पहले व दूसरे स्थान पर हैं। इंडिया की रैंक की यदि हम बात करें मक्का उत्पादन में, तो मक्का उत्पादन में जो हमारे भारत की रैंक है वो सातवीं है। पल्सेस की हम बात करते हैं तो एरिया सबसे ज्यादा पल्सेस का इंडिया में है, दूसरे नंबर पर Myanmar and then Canada. Production की यदि बात की जाए तो भारत पहले स्थान पर है एंड दूसरे स्थान पर कनाडा एंड तीसरे पे म्यांमार। अब यील्ड की यदि हम बात करें तो थोड़े दिनों पहले मैंने एक वीडियो में यील्ड आपको बताई थी पल्सेस की सबसे ज्यादा कहाँ पे है, कनाडा में। तब तक ये डेटा नहीं आया था, लेकिन यहाँ पर डेटा चेंज है। यूएसए में सर्वाधिक यील्ड है, इथोपिया दूसरे स्थान पर है।
अब बात करते हैं हम शुगर कैन। शुगर कैन का एरिया ब्राजील में सर्वाधिक है, जबकि प्रोडक्शन भी ब्राजील में ही सर्वाधिक है, लेकिन प्रोडक्टिविटी ग्वाटेमाला में सर्वाधिक है। ग्राउंडनट की यदि यहाँ पर बात की जाए तो इसका एरिया भारत में सर्वाधिक है, प्रोडक्शन चाइना में एवं यील्ड यूएसए में सर्वाधिक है। टोबैको अनमैन्युफैक्चर्ड की हम यहाँ पर बात करें, एरिया जो है आपका चाइना में सर्वाधिक है, प्रोडक्शन भी चाइना में सर्वाधिक है, लेकिन यील्ड की यदि बात की जाए तो यील्ड पाकिस्तान की सर्वाधिक है टोबैको के मामले में। टोबैको अनमैन्युफैक्चर्ड, इसे आप जरूर ध्यान रखना, टोबैको अनमैन्युफैक्चर्ड। इंडिया के रैंक की यदि हम बात करें तो इंडिया की रैंक टोटल एरिया में हम सातवें स्थान पर हैं एंड लैंड एरिया में भी हम सातवें स्थान पर हैं, लेकिन जो एरेबल लैंड है वह पहले स्थान पर है इंडिया पूरे विश्व में, और पूरे विश्व की एरेबल लैंड का हमारे पास दस दशमलव नौ नौ प्रतिशत भाग है। तो एरेबल लैंड वाला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है और ये पूछा भी जा सकता है। आगे हम बात करते हैं टोटल सीरियल्स की, तो टोटल सीरियल्स में भारत का स्थान तीसरा है, सबसे पहले चाइना है, फिर उसके बाद यूएसए एंड तीसरा इंडिया। वीट में सेकंड नंबर पर आता है एंड राइस में भी सेकंड नंबर पर, प्रोडक्शन में इंडिया आता है। अवेलेबिलिटी की यदि मैं बात करूं तो एडिबल ऑयल की जो अवेलेबिलिटी है वो है सत्रह दशमलव सात किलोग्राम प्रति ईयर और टी की अवेलेबिलिटी है सात सौ अट्ठावन ग्राम एवं कॉफ़ी की अवेलेबिलिटी है सौ ग्राम, जो कि बहुत ही कम है और इनका कंजप्शन इतना ज़्यादा है कि हमें इन सभी को इंपोर्ट भी करना पड़ता है। कोल्ड स्टोरेज की यूनिट्स जो हैं और कोल्ड स्टोरेज की क्षमता के आधार पर यदि यहाँ पर हम देखें तो उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक कोल्ड स्टोरेज यूनिट हैं एवं कोल्ड स्टोरेज जो उसका क्षमता है, कैपेसिटी है, वो भी उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक है और दूसरे स्थान पर गुजरात है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं agriculture एक्सपोर्ट की एंड agriculture इंपोर्ट की। 2017-18 में यदि हम परसेंटेज देखें agriculture एक्सपोर्ट का, यहाँ पर agriculture एक्सपोर्ट से तात्पर्य यह है कि जो टोटल एक्सपोर्ट है इंडिया का, उसमें agriculture एक्सपोर्ट का कितना योगदान है, कितने प्रतिशत भाग है। तो यहाँ पर बारह दशमलव आठ छह प्रतिशत agriculture एक्सपोर्ट का टोटल एक्सपोर्ट में भाग रहता है। एवं इंपोर्ट की यदि हम बात करें तो वहीं पर इंपोर्ट पांच दशमलव जीरो सात प्रतिशत योगदान agriculture के इंपोर्ट का रहता है। सबसे ज्यादा इंपोर्ट क्वांटिटी में हम किस चीज को करते हैं तो वो है वेजिटेबल ऑयल, सेकंड पल्सेस है एंड शुगर है। यहाँ पर दोनों आपको यहाँ पर बताया गया है कि quantity based and price based, तो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। प्राइस बेस्ड की यदि हम बात करें तो सबसे ज्यादा इंपोर्ट की जाती है वेजिटेबल ऑयल, सेकंड पे पल्सेस, थर्ड पे शुगर की जगह पर यहाँ पर आपको फ्रेश फ्रूट देखने को मिलेगा। एक्सपोर्ट की यदि हम बात करें तो एक्सपोर्ट की क्वांटिटी में नॉन बासमती राइस जो है वो सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट किए जाते हैं, उसके बाद में बासमती एंड थर्ड पे आता है ऑयल मिल्स। अब प्राइस के बेस पर हम बात करें तो नॉन बासमती जो राइस होता है वो बासमती से बहुत ही सस्ता होता है, इसीलिए वो सेकंड नंबर पे।
थर्ड नंबर पे है एंड बासमती प्राइस के बेस में सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट किया जाता है buffalo meat and then third है आपका नॉन बासमती। अब यहाँ पर नेट एरिया सोन की यदि हम बात करें तो जो नेट एरिया सोन था ये तो मैं पहले आपको वीडियोस में बता चुका हूँ 140.13, जो कि हमारा कितना प्रतिशत है, 45.52 प्रतिशत है टोटल लैंड एरिया का, टोटल जियोग्राफिकल एरिया का। टोटल क्रॉप्ड एरिया है हमारा 198.36। ये एरिया जो है ये मिलियन हेक्टेयर में है, परसेंटेज में नहीं है, कंफ्यूज आपको नहीं होना। 58.23% ये टोटल जियोग्राफिकल एरिया का हमारा टोटल क्रॉप्ड एरिया है। नेट इरिगेटेड एरिया हमारा है 68.38 मिलियन हेक्टेयर, वहीं ग्रॉस इरिगेटेड एरिया है 96.46 million hectare. Percentage wise irrigated area की हम बात करें तो टोटल सीरियल्स में पंजाब प्रथम स्थान पर है, वहीं पल्सेस में भी पंजाब प्रथम स्थान पर है। इसका मतलब ये हुआ कि ओवरऑल इरिगेशन परसेंटेज की हम बात करें तो पंजाब सबसे ज्यादा इरिगेशन उसके पास सोर्सेज हैं, इरिगेशन एरिया है, इरिगेटेड एरिया है। अब हम बात करते हैं ऑल इंडिया की, तो ऑल इंडिया में जो एरिया है इरिगेटेड सीरियल्स के लिए वो है 60.1% और पल्सेस में जो है वो है 19.9%। Total area under all crops की यदि बात की जाए तो सर्वाधिक भी फिर से पंजाब में है 98.7% और इंडिया में जो टोटल एरिया में इरिगेशन है वो है 48.6% एरिया इरिगेटेड है अभी इंडिया का। अब हम बात करते हैं लैंड यूज स्टेटिस्टिक्स के बारे में, तो जो मैं आपको बता चुका हूं कि क्रॉपिंग इंटेंसिटी सबसे ज्यादा किसकी है, पंजाब की है, लगभग 190% के समथिंग क्रॉपिंग इंटेंसिटी पंजाब की है, जबकि भारत की यदि क्रॉपिंग इंटेंसिटी देखी जाए 2017-18 के बिहाफ पे तो 141.6% यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। अब हम बात करते हैं माइक्रो इरिगेशन की, तो माइक्रो इरिगेशन में ड्रिप इरिगेशन आता है और दूसरा आता है स्प्रिंकलर इरिगेशन। तो ड्रिप इरिगेशन में आंध्र प्रदेश सब, सबसे ज्यादा ड्रिप इरिगेशन का यूज करता है, सेकंड आपका महाराष्ट्र है एंड थर्ड गुजरात। वहीं स्प्रिंकलर इरिगेशन में राजस्थान, कर्नाटक एंड गुजरात क्रमशः प्रथम, द्वितीय व तृतीय स्थान पर हैं। अब हम बात करते हैं ड्रिप स्प्रिंकलर दोनों को मिला के हम बोलते हैं माइक्रो इरिगेशन। तो टोटल माइक्रो इरिगेशन में कौन यहाँ पर प्रथम है, तो राजस्थान प्रथम है एंड सेकंड है आपका Andhra Pradesh. Chemical fertiliser consumption, chemical chemical fertiliser consumption से यहाँ पर ये अर्थ निकलता है कि जो एनपीके का टोटल कंजप्शन है वो कितना हो रहा है। तो यहाँ पर टोटल एनपीके कंजप्शन है पर हेक्टेयर की यदि हम बात करें तो 128.02 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर टोटल एनपीके को मिलाकर यहाँ बताया गया है, एन पी एंड के अलग अलग नहीं बताया है। तो यह है 128.02 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर पूरे भारत में औसत इतना इनका उपयोग किया जाता है। सबसे ज्यादा जो किया जाता है वो nitrogen fertiliser, then second phosphorus and third पे आता है potassic fertiliser. Total NPK consumption की यदि हम बात करें तो उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है, महाराष्ट्र दूसरे पर और एमपी थर्ड पर है।
उत्तर प्रदेश यहाँ पर पहले स्थान पर है। जो हमने टोटल एनपीके कंजप्शन आपको बताया वो है मिलियन टन्स में। इसकी मात्रा की मतलब सर्वाधिक मात्रा कहाँ पर मिलियन टन्स में यूज होती है। लेकिन एक हेक्टेयर में कितने किलोग्राम, मतलब एक हेक्टेयर में सबसे ज्यादा किलोग्राम कौन सा स्टेट यूज करता है, तो वो है आपका पौंडीचेरी एंड फिर देन है आपका तेलंगाना। इसकी मात्रा मैंने यहाँ पर नीचे दी गई है, ये मात्रा है आपकी किलोग्राम प्रति हेक्टेयर में। फिर हम बात करते हैं वर्ल्ड की, तो वर्ल्ड में सबसे ज्यादा फर्टिलाइजर कंजप्शन इजिप्ट कंट्री के द्वारा किया जाता है and second Republic of Korea है। क्रॉप वाइज डिस्ट्रीब्यूशन की यदि हम बात करें सर्टिफाइड या क्वालिटी शीट की, तो जो अवेलेबिलिटी होती है वो व्हीट की सर्वाधिक होती है और राइस की दूसरे स्थान पर है, जबकि रिक्वायरमेंट भी व्हीट की सर्वाधिक है और राइस की दूसरे स्थान पर है। अब हम बात करते हैं सर्टिफाइड हाइब्रिड सीड की, कि हाइब्रिड सीड में किसकी अवेलेबिलिटी ज्यादा होती है और किसकी रिक्वायरमेंट ज्यादा होती है। तो मेज की सबसे ज्यादा रिक्वायरमेंट होती है और अवेलेबिलिटी भी मेज की ही सबसे ज्यादा होती है। इलेक्ट्रिसिटी पर्पज कंजप्शन की यदि हम देखें कि किस स्टेट में agriculture के द्वारा कितनी इलेक्ट्रिसिटी कंजप्ट की जाती है, कितनी इलेक्ट्रिसिटी का उपभोग किया जाता है, तो इसमें सर, सबसे ज्यादा है राजस्थान। राजस्थान अपनी जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है उसके सबसे ज्यादा भाग अपने agriculture में कंजप्शन करता है और सेकंड है मध्य प्रदेश। अब आगे हम बात करते हैं सेल्स ऑफ ट्रैक्टर की, तो उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा 2017-18 के दौरान ट्रैक्टरों की सेल हुई, बिके, एंड महाराष्ट्र दूसरे स्थान पर है, मध्य प्रदेश तीसरे स्थान पर है। मार्जिनल फार्मर का जो इंडिया का हम बात करें तो इंडिया में जो मार्जिनल फार्मर और स्मॉल फार्मर को मिलाकर लगभग 86% मार्जिनल और स्मॉल फार्मर जिनके पास एक हेक्टेयर से कम भूमि है, और स्मॉल फार्मर जो होते हैं वो जिनके पास एक से दो हेक्टेयर तक भूमि होती है। अब हम एवरेज साइज होल्डिंग के बारे में यदि बात करें तो ऑल इंडिया में जो एवरेज साइज होल्डिंग है, एवरेज साइज होल्डिंग का मतलब ये होता है कि एक इंसान के पास कितनी भूमि अवेलेबल है, तो 1.08 हेक्टेयर यहाँ पर इंडिया में अवेलेबल है। एवरेज साइज लैंड होल्डिंग अब कितनी है, 2014-15 की जो agriculture सेंसस थी उसके हिसाब से 1.08, इसके पहले थी 1.15। अब हम बात करते हैं कि जो highest average size land holding है वो किस स्टेट में हाईएस्ट है, तो हाईएस्ट है आपकी नागालैंड में एंड लोवेस्ट है आपकी केरला में। हाईएस्ट कहाँ पे है? नागालैंड में है एंड लोवेस्ट है आपकी केरला में। इरिगेशन सोर्स की यदि बात की जाए तो भारत में सबसे ज्यादा इरिगेशन किस सोर्स के द्वारा होती है, इरिगेशन का स्रोत क्या है, तो वह है ट्यूबवेल्स एंड दूसरे पे है canal and third wells and fourth tanks. तो पहले हमने पढ़ रखा है कि कैनल का योगदान सबसे ज्यादा होता है, लेकिन अभी इस रिपोर्ट के अनुसार ट्यूबवेल्स का योगदान सबसे ज्यादा है इरिगेशन में। इरिगेशन क्रॉप की यदि बात करें तो पैडी सबसे ज्यादा इरिगेटेड क्रॉप है एंड व्हीट सेकंड स्थान पे है।
अब हम बात करते हैं agriculture हाउस होल्ड इनकम की, मतलब जो agriculture से रिलेटेड हाउस होल्ड है, agriculture रिलेटेड फैमिलीज हैं, उनकी इनकम सबसे ज़्यादा किस राज्य में है? तो पंजाब में सबसे ज़्यादा है और हरियाणा में दूसरे स्थान पर है। अक्सर हमें पंजाब और हरियाणा को लेकर डाउट होता है, जिसमें कि हमें कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा होता है कि हरियाणा में ज़्यादा है कि पंजाब में। तो ध्यान रहे पंजाब में सबसे ज़्यादा इनकम है agriculture हाउस होल्ड की। अब हम बात करते हैं इसमें आपका फिश प्रोडक्शन लास्ट टॉपिक है। फिश प्रोडक्शन के बारे में मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पर बताऊंगा। तो फिश प्रोडक्शन जो इनलैंड फिशरीज हैं सबसे ज़्यादा आंध्र प्रदेश में इसका उत्पादन होता है, वहीं मरीन फिशरीज का गुजरात में और टोटल फिशरीज का आंध्र प्रदेश में सर्वाधिक उत्पादन होता है। और वन टन ऑफ कोपरा जो होता है, वन टन ऑफ कोपरा, उसकी जो यूनिट होती है वो होती है छः हज़ार सात सौ तिहत्तर नट्स बराबर वन टन कोपरा का होता है। और कोपरा भी जो है एक ऑयल सीड क्रॉप में ही हम इसको <clears throat> मेजर करते हैं, गिनते हैं। तो ये थी आज की वीडियो में करंट अफेयर का आपके लिए रिवीजन करने के लिए वीडियो हम लेकर आए थे, जिससे कि आपका एक क्विक रिवीजन हो जाएगा। यहाँ पर वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा 25 से 30 मिनट की वीडियो बनी हुई है, तो पूरी वीडियो ज़रूर देखें। और एक बार जहाँ से भी आपने डेटा रीड किया हुआ है, जहाँ से भी डेटा पढ़ा है, जिस भी सोर्स से, उस सोर्स से हमारे डेटा को चेक ज़रूर कर लें। एक बार टैली करने के बाद आपको फिर ये पता लग जाएगा कि कहीं उस सोर्स में गलती तो नहीं है। ये डेटा मैंने दो दो बार पढ़कर उसी रिपोर्ट से बनाया हुआ है और वो रिपोर्ट का सोर्स भी मैंने आपको दे दिया है। Agriculture at a glance 2018-19 ये रिपोर्ट का नाम है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ agriculture अफेयर की वेबसाइट पर डली हुई है। यदि आपको इस डेटा में से भी कोई भी कंफ्यूजन है तो आप वहां से डाउनलोड करके फिर उसे रीचेक कर सकते हैं और फिर उसके बाद ही पढ़ें, क्योंकि यदि एक भी क्वेश्चन कहीं से थोड़ी सी गलती की वजह से आपका मिस हो जाता है तो बहुत बड़ी मिस्टेक हो जाती है। तो इसी के साथ अब हम आगे मिलेंगे आपसे कभी भी जब भी नेक्स्ट वीडियो हम लेकर आएंगे। अभी तो हम रेगुलरिटी नहीं दे पा रहे हैं आपको, इसलिए इसके लिए हम आपसे बहुत ज़्यादा माफ़ी चाहते हैं, लेकिन आगे जब भी जैसा भी होगा हम रेगुलरिटी प्रदान करने की कोशिश आपको करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय भारत।